तो आज SHOW TIME पे कंटिन्यू कर रहे हैं ट्रू ब्लड के सीजन वन के एपिसोड नंबर टू को, जहां पर हमने अब तक देखा किस तरह सुकी और बिल की लड़ाई हो गई थी बिल के कुछ सीक्रेट रखने की वजह से, बट बाद में दोनों इंटीमेट हो ही जाते हैं। और इसी मोमेंट पे एरिक ने पकड़ के रखा हुआ है लेफेट को अपने बेसमेंट के अंदर पिछले दो हफ्तों से। तो जानते हैं उसके साथ होता है क्या। तो चलिए शुरू करते हैं इस एपिसोड को जो SHOW TIME में आने वाला है। और गाइस इस सीरीज को मैं कंप्लीट करूं इसलिए इस वीडियो को जरूर लाइक करना और दोस्तों के साथ INSTAGRAM व्हाट्सएप पे लिंक शेयर करना, जिससे कि मैं ज्यादा मोटिवेटेड रहूं और आपके लिए सीरीज कंटिन्यू करूं। तो चलिए शुरू करते हैं। और पहले सीन में हम देखते हैं कि किस तरह एरिक ने उस दूसरे बंदे को बीच में से फाड़ दिया था और खाने लग रहा था उसे, जिसको देख के लफैट तो डर चुका है और एक कोने में छुपने वाला है। बट यहां पर एरिक वार्न करता है लफैट को कि अगर उसके पास भी सिल्वर है तो निकाल के फेंक दे, वरना वो उसे मार देगा। बट यहां पर लफैट बेवकूफ नहीं था जो अपने पास सिल्वर रखे। और यहां पर एरिक उसके पास आता है अपने बाल दिखाने के लिए, क्या बालों में खून तो नहीं लग गया है। बट यहां पर खून लग गया था, जिसको देख के एरिक को गुस्सा आ रहा है और बोलता है कि शायद पैम उसे छोड़ेगी नहीं। जहां पर लेफेट बोलता है कि पैम कौन है, और यहाँ पर एरिक एक्सप्लेन करता है कि चलो तुझे मिला के लाता हूँ। जहां पर लेफेट मना करता है डरते हुए, बट यहाँ पर उसको जबरदस्ती पकड़ के एरिक ले जाने लग रहा था पूछताछ करने के लिए, जिससे पता लगा पाए कि वो क्या-क्या गलत चीजें कर रहा है Vampire ब्लड के साथ में। जहां पर लेफेट साफ बोलता है कि जो भी तुम क्वेश्चन पूछोगे मैं बता दूंगा, प्लीज मुझे छोड़ दो। और यहाँ पर वो पता करना चाहते हैं कि एडी के साथ क्या हुआ और उसकी वेबसाइट पे जितने लोगों से वो ब्लड सेल करता है उसकी इंफॉर्मेशन वो चाहते हैं। जहां पर सब कुछ देने के लिए तैयार था लफेट, बट उसे नहीं पता एडी के साथ क्या हुआ है। और जब ज्यादा डांटने पे बताता है कि उसने थोड़ा बहुत शक किया हुआ है जेसन स्टैक हाउस के ऊपर और वो सुकी का भाई है, ये बात पता थी एरिक को, और वो सुकी के भाई पे बिल्कुल भी अटैक नहीं करना चाहेगा, तो ये इंफॉर्मेशन उसके लिए बेकार है। जिसको देखकर लेफेट डरने लगता है कि उसको वापस बेसमेंट में नहीं जाना है। बट यहाँ पर एरिक का गार्ड चाओ उसे पकड़ के जबरदस्ती वापस बेसमेंट में लेके जाता है और बोलता है कि तुमने कोई भी काम की बात नहीं बताई है मुझे, तो तुम किसी काम के नहीं हो लफेट। और यहाँ पर जबरदस्ती खींचते हुए उसे बेसमेंट में ले जा रहे थे। और यहाँ पर अब पैम गुस्सा है एरिक पे क्योंकि उसने अपने बाल खराब कर लिए हैं, तो उसके बाल छोटे कट करने पड़ेंगे, जो शायद उसके लिए नया लुक होगा। और उसी मोमेंट पे हम देखते हैं सुकी और बिल को, जो दो लव बर्ड्स एक दूसरे से इंटीमेट होने लग रहे थे। और यहाँ पर सुकी प्रॉमिस करती है कि वो फिर से नहीं लड़ेंगे और उनको लड़ना चाहिए ही नहीं था, जिसको देखते हुए दोनों इंटीमेट हो रहे थे। और यहाँ पर एकदम सुकी को याद आता है कि घर में जेसिका भी तो है, वो ये सब बातें सुन रही होगी। बट हम देखते हैं यहाँ पर बिल्कुल भी केयर नहीं करता है बिल, और सुकी के एक्सप्लेन करने में कि उसे थोड़ा अच्छे से रखना चाहिए जेसिका को, उसकी बातों को भी इग्नोर करता है, क्योंकि यहाँ पर वो जानता है कि जेसिका एक Vampire है और यहाँ पर इजी नहीं है Vampire को कंट्रोल करना, स्पेशली नए Vampire को जिसके अंदर सेल्फ कंट्रोल ना हो, और उसे डांट कर ऐसे ही रखना पड़ेगा कुछ टाइम तक तो, जिसके लिए सुकी रेडी नहीं थी, क्योंकि पहले तो सत्रह साल की लड़की है, वो Vampire से कम नहीं है, और ऊपर से फिर से वो Vampire है, तो शायद उसके लिए प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। उसके अंदर कोई इंसानियत नहीं है, उसका रेज ज़्यादा है जो हर एक टीनेजर लड़की में होता है, जो सुकी एक्सप्लेन करने की कोशिश तो करती है बट यहाँ पर बिल सुनने के लिए तैयार नहीं है और उसके साथ इंटीमेट होने लगता है। और वहीं घर आने के बाद सुकी अपनी ग्रैंडमा को बहुत ज़्यादा मिस करने लग रही थी। ये किस तरह उसकी ग्रैंडमा उसका ख्याल रखती थी और यहाँ पर वो और टेरा बचपन से साथ में थे और उन सब बातों को याद करते हुए इमोशनल होने लगती है और टीवी पे न्यूज़ देख पाती है कि यहाँ पर जेसिका नाम की लड़की गायब हो चुकी है, जिसके पेरेंट्स बहुत ज़्यादा टेंशन कर रहे हैं, जिसको देख के वो समझ चुकी थी ये कोई और नहीं वही जेसिका है जिसको बिल ने Vampire में टर्न कर दिया है। और यहाँ पर वो इन बातों को देख के और दुखी होने लगती है कि कहीं ना कहीं उसके चारों तरफ कुछ भी अभी अच्छा हो नहीं रहा था। और अच्छा ना होने से हमें याद आता है सिंगल लड़की जो हमारी तरह सिंगल है टेरा को, जिसका इंटरेस्ट बढ़ चुका है एग्स के अंदर, बट यहाँ पर वो एग्स के बारे में जानना चाहती है कि जिस तरह वो एक दूसरे के साथ टाइम बिताने लग रहे हैं शायद उनमें कुछ आगे स्पार्क्स हो सकते हैं, कोई इंटीमेसी हो सकती है, और उसके लिए टेरा उसके बारे में जानना चाहती है। जहां पर एग्स बताने लगता है कि उसका फ्यूचर इतना अच्छा नहीं होगा क्योंकि ना वो रिच है और ना ही उसके पास कोई प्रॉपर्टी है। जहां पर हम देखते हैं टेरा को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, बट वो जानना चाहती है कि क्या उसने क्राइम्स भी किए हैं। जहां पर पता चलता है कि कुछ टाइम तक वो जेल में रह चुका है, उसने कुछ गलत स्मगलिंग में भी काम किया हुआ है। और यहाँ पर ये सब सुन के टेरा थोड़ी शांत होने लगती है और उसकी एक्साइटमेंट कम हो चुकी थी, बट फिर भी वो एक मौका जरूर देगी एक्स को, क्योंकि एक्स भी उसमें इंटरेस्टेड था और वो भी। और इस टाइम पर टेरा अपनी जॉब के लिए रेडी होती है मर्लॉट्स रेस्टोरेंट में, बट इस बार उसके साथ आ चुकी है मैरियन, जिसको देख के सैम बिल्कुल भी खुश नहीं है और पहले ही वो दुखी था डेफनी नाम की वेटर्स से जो ढंग से कुछ काम नहीं कर पा रही थी, और अब मैरियन यहाँ पर आ चुकी है तो शायद प्रॉब्लम बढ़ी है और वो खुद हैंडल करने की कोशिश करता है मैरियन को, बट मैरियन बोलती है कि तुम मुझसे रिस्पेक्ट से बात करो और मैंने तुम्हें एक लाख डॉलर दिए थे, तुमको थोड़ा तो थैंकफुल होना चाहिए ना, और मुझे पता चला कि यहाँ का खाना अच्छा है तो मैं एक बार टेस्ट करने आ चुकी हूँ और क्या तुम मुझे सर्व नहीं करोगे। जहाँ पर सैम डरते हुए उसके सारे ऑर्डर लिखने लगता है और कहीं ना कहीं उसे डर था कि ये बिल्कुल भी सेफ नहीं रहेगा कि बार बार यहाँ पर मैरियन आए, क्योंकि वो कोई अलग चीज़ है जिस पे उनमें से कोई कंट्रोल नहीं कर सकता है। और अब वहीं थोड़ी देर में पहुंच चुकी थी सुकी भी रेस्टोरेंट के अंदर, और यहाँ पर टेरा को लगता है कि उसका तो ऑफ था, वो यहाँ पर आई क्यों है, बट हम देखते हैं यहाँ पर वो टेरा से स्पेशली मिलने के लिए आई है क्योंकि बड़े दिन हो गए थे उससे बात करे हुए। जहाँ पर दोनों चुपचाप पीछे जाते हैं सैम को इग्नोर करते हुए।
बैठ के बात करने के लिए, जहां पर पता चलता है कि सुकी एक स्टेप मॉम बन चुकी है Vampire से, क्योंकि यहाँ पर बिल जेसिका को ला चुका है उनकी लाइफ में और अब उन्हें सब कुछ हैंडल करना पड़ेगा, जिसको देख के टेरा थोड़ी एक्साइटेड है और थोड़ी डरी भी हुई है। बट उसको सबसे बड़ी प्रॉब्लम लग रही है उसकी लाइफ, जहां पर वो दो हफ्ते से मैरियन के घर में रह तो रही है बट उसे कुछ सही नहीं लग रहा है कि ज्यादा ही कुछ परफेक्ट हो गई है लाइफ, क्योंकि इतना अच्छा तो कभी भी नहीं होता कि तुम्हें कोई खाना खाने को दे और तुम्हारे लिए सब चीजें रेडी रखे और तुम रिलैक्स की लाइफ जियो, मतलब कुछ तो गड़बड़ है उसकी लाइफ के साथ में। और ये सोचते हुए सुकी बोलती है कि अगर तुम्हें प्रॉब्लम ही है तो तुम मेरे साथ क्यों शिफ्ट नहीं हो जाती हो, मैं कब से प्लान कर रही हूँ उस चीज के लिए। और जहां पर टेरा इस बात को लेकर एक्साइटेड थी क्योंकि वो अपने बेस्ट फ्रेंड के घर में मूव ऑन हो जाएगी तो उससे बेटर कुछ नहीं होगा। जहां पर हम देखते हैं जाते टाइम वो सैम की आवाज सुन पाते हैं जो डेफनी पे चिल्ला रहा था क्योंकि उसने फिर से खाना गिरा दिया है। और यहाँ पर टेरा उसे वॉर्न करती है जल्दी से चले जाओ वरना सैम शायद तुम्हें आज भी रोक ले काम के लिए। और ये देखते हुए चुपचाप भागने लगता है आगे की तरफ, बट उन्हें मिल जाती है मैरियन जो सुकी से मिलके बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी। और यहाँ पर सुकी उससे बात करते हुए उसके थॉट्स पढ़ने की कोशिश करती है, जहाँ पर मैरियन के मन के थॉट्स इंग्लिश में थे ही नहीं बल्कि वो किसी और लैंग्वेज में थे जो सुकी को भी नहीं पता है। और वो पूछना चाहती है कि वो कहाँ से बिलोंग करती है, उसका एक्सेंट समझ नहीं आ रहा है उसे, बट तभी वो पास ही की प्लेस बता देती है, बट वो सच नहीं बताती है कि शायद वो किसी और प्लेस से है। और यहाँ पर सुकी लेट होने लग रही थी बिल से मिलने के लिए, इसलिए जल्दी जल्दी में वहां से चली जाती है। और अब मैरियन को पता चल चुका है कि यहाँ पर टेरा मूव इन करना चाहती है अपनी दोस्त के साथ में, और यहाँ पर टेरा कुछ नहीं बोलती है कि उसको अभी पता नहीं है मूव इन करे भी और नहीं भी। और ये देखती हुए चुपचाप वहां से जाने लगती है। और ये बात शायद मैरियन को ज़्यादा पसंद नहीं आई थी, इसलिए वो स्माइल तो करती है बट वो प्लान करती है कुछ और गड़बड़ करने का। और अब यहाँ पर सुकी पहुंच चुकी है बिल के घर पे, बट बिल यहाँ पर था ही नहीं। और इस मोमेंट पे वो देख पाती है जेसिका को जो बहुत ज़्यादा इमोशनल है क्योंकि बिल इसे डांट के गया है कि कहीं बाहर नहीं जाना और पता नहीं वो कहाँ गायब हो चुका है। और इस मोमेंट पे सुकी उसे हेल्प करने की कोशिश करती है, जहाँ पर जेसिका को ये भी नहीं पता है कि उसको नॉर्मल आंसू नहीं आएंगे बल्कि खून के आंसू आने वाले थे। और यहाँ पर वो अपने पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा मिस कर रही है और वो उनके पास जाना चाहती है। बट यहाँ पर सुकी एक्सप्लेन करती है कि लाइफ में कभी कभी कुछ चीज़ों को जाने देना चाहिए, जैसे कि वो अपनी ग्रैंडमा को खो चुकी है और दो हफ्ते से वो सिर्फ उनके रूम में जाके बैठती है जिससे कि वो उन्हें महसूस कर सके, और वो बिल्कुल अच्छा एक्सपीरियंस तो नहीं है बट बेटर फील करती है वो। और यहाँ पर अब जेसिका उसे रिक्वेस्ट करती है कि क्या वो उसे उसके पेरेंट्स के पास लेके जाएगी, जिसके लिए सुकी साफ मना करती है क्योंकि बिल उसे डांटेगा और ये बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। बट यहाँ पर जेसिका के ज्यादा रिक्वेस्ट करने पे वो उसको दूर से उसका घर दिखाएगी और उसके बाद ले आएगी। बट अगर इसके बारे में बिल को पता चला तो शायद गड़बड़ हो सकती है, तो इन दोनों को चुपचाप सीक्रेटली काम करना पड़ेगा। जिस मोमेंट पे बिल जेसिका के लिए कुछ अच्छे कपड़े खरीदने के लिए गया था, जहां पर वो जेसिका को अपनी बेटी बताता है और उसके लिए जैसे ही कपड़े खरीदने लगता है वहां पर एक वर्कर उस पर हिट कर रही थी क्योंकि उसे पता चल चुका था कि ये एक Vampire है और शायद वो उसके साथ इंटीमेट हो जाए, बट यहाँ पर उसको कोई इंटरेस्ट नहीं है और बिल सिर्फ यहाँ पर कपड़े खरीदने लगता है, जहां पर अब एरिक उससे मिलने के लिए आया है, जहां पर एरिक का नया हेयर स्टाइल देख के वो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं, बट लड़की को लगता है कि शायद बिल को लड़कियों में इंटरेस्ट नहीं है और यहाँ पर दोनों एक दूसरे को अजीब तरीके से देखते हैं। बट यहाँ पर एरिक आ चुका था बिल के पास एक परमिशन लेने के लिए कि यहाँ पर गॉड्रिक गायब हो चुका है और उसको ढूंढने के लिए उसे चाहिए सुकी की हेल्प। बट यहाँ पर बिल साफ मना करता है कि पता है उसे कि गॉड्रिक नाम का कोई बंदा गायब हो चुका है, बट वो सुकी की जान खतरे में नहीं डालेगा लास्ट हादसे को देखते हुए। बट हम देखते हैं यहाँ पर गुस्सा आने लगा था एरिक को क्योंकि उसके लिए गॉड्रिक की वैल्यू बहुत ज़्यादा थी और वो चाहे तो सुकी को ऐसे ही ले सकता है, बट अगर वो बिल से बिलोंग करती थी इसलिए उसने फॉर्मेलिटी की पूछने की, बट अब अगर बिल मना कर रहा है तो ये उसके लिए बुरा है और ये कहने के बाद वहां से जाने लगता है। बट यहाँ पर बिल नहीं चाहता है कि सुकी की जान खतरे में पड़े एरिक की वजह से फिर से, बट यहाँ पर एरिक तो वही करेगा जो हमेशा वो करता है, अपनी मनमानी। और वहीं अल्टरनेटिवली स्टोरी चलने लग रही है जेसन की, जो जा चुका है फेलोशिप ऑफ द सन को ज्वाइन करने के लिए, जहां पर वो बस में मिलता है कई लोगों से और बताता है कि किस तरह उसने सैरा और उसके हस्बैंड के साथ ब्रेकफास्ट किया, उसी के बाद उसे यहाँ पर बुलाया गया है। और उस मोमेंट पे सब लोग सरप्राइज थे कि ये सैरा न्यूलिन को जानता है और उस मोमेंट पे वो पहुंचते हैं फेलोशिप ऑफ द सन वाली प्लेस पे, जहां पर सैरा स्पीच देती है अपने हस्बैंड के साथ मिलके कि किस तरह वो भगवान के बच्चे हैं और वो मिलके इन वैम्पायर्स को खत्म कर देंगे और सारे मिलके एक अच्छा फ्यूचर बनाएंगे जहां पर वैम्पायर्स नहीं होंगे, और सबको पॉजिटिवली मोटिवेट करती है और सबको सिल्वर रिंग देती है जिसको पहनने के बाद वो एक ग्रुप का हिस्सा बन चुके थे। और कहीं ना कहीं ये कल्ट फॉलोइंग चल रही थी जो Vampire हेट के नाम पे पैसा इकट्ठा कर रही है और लोगों को मैनिपुलेट भी, जहां पर जेसन बहुत अच्छे से घुल मिल गया है और सैरा की नजर सिर्फ जेसन के ऊपर है क्योंकि वो एब्स वाला बंदा है और हॉट भी तो है। और हम देखते हैं यहाँ पर वो हर स्पोर्ट्स में अच्छा खेल रहा है, जिसको देख के सब लड़कियां स्पेशली सैरा बहुत ज्यादा एक्साइट हो रही हैं और यहाँ पर सब में घुल मिल गया है और टॉप करने लग रहा है जेसन, जिसको देख के सब लोग खुश हैं कि शायद वो पूरी टीम को लीड कर सकता है। और यहाँ कैंप में ही कोई सिंगिंग कर रहा है, कोई कंपटीशन कर रहा है और यहाँ पर बहुत ही प्लेफुल माहौल था, जहाँ पर अब वो डेमोन्स्ट्रेट करने वाले थे कि जो लोग Vampire को सपोर्ट करते हैं उनके खिलाफ कैसे खड़ा होना है, जहाँ पर जेसन को सैरा के खिलाफ खड़ा होना था और Vampire हेटिंग स्पीच देनी थी, जहाँ पर जेसन पहले तो सरप्राइज है कि उसे क्यों चुना गया, बट यहाँ पर वो स्पोर्ट्स में अच्छा था इस वजह से उसको स्टेज पे बुलाया गया और यहाँ पर उसे Vampire सिंपथाइजर से भिड़ना था जो सैरा रोल कर रही थी। हम देखते हैं यहाँ पर पता चलता है कि सैरा अपने आप को Vampire बताती है एक नकली दांत लगाते हुए, जिसको देख के जेसन अपना होश खोता है और सीधा अमेरिकन फ्लैग को तोड़कर उससे मारने की कोशिश करता है सैरा को। और यहाँ पर वो खुद होश खो चुका था, जिसको देख के सैरा डर चुकी है और सब लोग एक्साइटमेंट में कूद रहे हैं। बट उसका फ्रेंड बिल्कुल भी खुश नहीं था कि उसने अमेरिका के फ्लैग की डिसरिस्पेक्ट की है। और यहाँ पर उसको बाद में मिलने के बाद गुस्सा भी करने लगता है कि ये बिल्कुल भी सही नहीं था, बट यहाँ पर उसके लिए तो सब कुछ सही था। और यहाँ पर उसका दोस्त उसे वार्न करता है कि उसका असली चेहरा वो यहाँ पर ला कर रहेगा, जिसको सुनने के बाद जेसन याद करने लगता है कि कहीं ना कहीं वो भी Vampire सिंपथाइजर था, उसने भी एडी को ब्लड पिलाया और कहीं ना कहीं सपोर्ट किया, मतलब वो भी एक Vampire सिंपथाइजर है और शायद उसे ही अपनी बात सबके सामने रख देनी चाहिए। और यहाँ पर सैरा डर चुकी थी तो उसको सॉरी तो बोल दिया, बट यहाँ पर सैरा बहुत बुरी तरह से घबरा चुकी है इस पूरे इंसिडेंट की वजह से। और यहाँ हमारे फेवरेट लफैट को हम देख पाते हैं, जिसको अभी डंजन में बंद करके रखा हुआ है और उसको यहाँ से निकलना है। और वो आइडिया सोच ही रहा था, तभी उसे बॉडी नजर आती है जिसके अंदर एक मेटल का पीस था और उसे याद आता है कि इसकी सर्जरी हुई थी और इसने खुद ने बताया था। और उसके अंदर से एक लंबी सी रॉड निकालता है जिससे यूज करते हुए वो अपनी चेन को तोड़ता है। और यहाँ पर उसने बड़े ही डिस्कस्टिंग तरीके से उसकी हड्डी में से उस रोड को निकाला था और यहाँ पर अपने आप को आज़ाद करने के बाद चुपचाप ऊपर जाने लगता है। बट पता चलता है कि ये दिन का टाइम है, वो भाग सकता है। और यहाँ पर एक्साइटमेंट में जैसे ही गेट खोलने लगता है, यहाँ पर जिंजर उसे रोकने की कोशिश करती है, बट उसे लगता है कि ये तो इंसान है, ये मेरे खिलाफ क्यों है। बट यहाँ पर जिंजर ने गन निकाल ली थी और यहाँ पर वो एरिक और पैम की वफादार है, वो उसको वहां से जाने नहीं देगी। यहाँ पर वो सड्यूस करने की कोशिश भी करता है, बट यहाँ पर जिंजर सुनने वाली नहीं थी। उसे पता है कि वो लड़कियों में इंटरेस्टेड नहीं है और उसको गोली मार देती है गलती से, जिससे कि वो भाग ना पाए और वो खुद घबराने लगती है। जहां पर अब जिंजर हेल्प करने लगती है लफैट की, उसको एक कपड़ा बांधने के लिए जिससे कि उसका खून और ना बहे। जिस मोमेंट पे लफैट की हालत और खराब हो चुकी थी गन लगने की वजह से, और उसे लगता है कि शायद वो अब यहाँ से कभी भाग नहीं पाएगा। और अब हम देखते हैं मरलॉट रेस्टोरेंट के अंदर, जहां पर डेफनी अपना काम अच्छे से कर नहीं पा रही है। यहाँ पर टेरी पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है क्योंकि वो अकेला कुकिंग कर रहा है इतने सारे लोगों के लिए, इसलिए अर्लिन उसे हेल्प करने के लिए अंदर आ चुकी थी और पता करती है कि डेफनी काम नहीं करने वाली है, उसे कुछ आता ही नहीं है। और यहाँ पर सारा खाना टेबल नंबर फोर पे जा रहा है जो किसी और के नहीं, मैरियन की टेबल है। और इस मोमेंट पे इतना सब खाकर एंजॉय कर रही है, सबको मोटिवेट कर रही है। जहां पर हम देखते हैं दूसरों को पॉजिटिव अफर्मेशन देके उनका ट्रस्ट जीत रही थी और फिर डांस करना शुरू करती है। जहां पर उसका डांस देख के पहले तो अजीब लगता है, बट धीरे धीरे लोग ज्वाइन करने लगते हैं और बिल्कुल क्रेजी हो रहे थे लोग डांस करते करते। जहां पर एंडी बैठ के सुबह से ही ड्रिंक कर रहा है और यहाँ पर सैम उसे मना करता है कि इतनी ड्रिंक मत करो, बट वो आज पूरी रात पीना चाहता है क्योंकि उसको अपना सारा गम भुलाना है कि किस तरह शेरिफ ने उसे केस में से हटा दिया है, जिसको देख के इमोशनल लग रहा था और देख पाता है कि सब लोग क्रेजी होते जा रहे हैं और यहाँ पर एक्स भी आ चुका है टेरा से मिलने के लिए और इस मोमेंट पे वो अपना प्यार का इजहार कर देता है और यहाँ पर टेरा उसको एक्सेप्ट करती है और सब लोग डांस करना शुरू करते हैं, जहाँ पर कहीं ना कहीं सब लोगों को कंट्रोल सा कर रही थी मैरियन। और उस मोमेंट पे एक लेडी की तो आंख बिल्कुल ब्लैक हो जाती है जैसे कि मैरियन के कंट्रोल में हो, बट तभी मैरियन को बुला लेता है सैम अपने पास और उसको डांटता है ये सब करने के लिए और कहता है कि प्लीज यहाँ से चली जाओ, ये सब क्या कर रही हो लोगों के साथ में। बट तभी वो एक्सप्लेन करती है कि लोग डांस कर रहे हैं, इंटीमेट हो रहे हैं, इसमें गलत क्या है। बट हम देखते हैं सैम के ज्यादा गुस्सा करने पे वो फिर से उस वाइब्रेट मोड पे आती है और हिलते हुए सैम को एक कुत्ते में बदल देती है, जहां पर उसे वार्न करते हुए जाने लगती है कि अगर उसने फिर से उसे इस तरह की धमकी दी तो उसका छोटा सा सीक्रेट सब लोगों को बता देगी और उसका रास्ता क्रॉस करने की जरूरत नहीं है सैम को, और डांटते वहां से जाने लगती है। और यहाँ पर सैम कुत्ता बन चुका था। और अब हम लफाइट को देख पा रहे थे जो होश में आ चुका है और उसके पास थे एरिक, पैम और चाओ। हम देखते हैं ये तीनों वेट करते हैं उसके होश में आने का, जहां पर एक्सप्लेन करने लगता है कि अगर तुम्हें मुझे मार रहे हैं तो प्लीज़ मार दो, छोड़ना है तो छोड़ दो, बट मुझे डंजन में नहीं जाना। और यहाँ पर वो उसको मारने का प्लान बना रहे थे, बट तभी लफाइट एक थर्ड ऑप्शन भी देता है कि उसे Vampire बना दो, वो यहाँ पर बार में काम भी कर लेगा, उसकी साइट पे उसका डांस भी देखा है तो बाकी काम भी वो कर ही लेगा, तो उसे Vampire में कन्वर्ट कर दो। बट यहाँ पर इन तीनों के कोई प्लान नहीं थे और उसके ऊपर फीड करना स्टार्ट करते हैं तीनों मिलके, जहाँ पर सिर्फ लफाइट चिल्ला पा रहा था और कुछ भी नहीं। हम देख पाते हैं इन्हें शायद इसे कन्वर्ट नहीं करना था और लफाइट को जान से मारना था। और उसी मोमेंट पर हम देखते हैं सुकी लेके आ चुकी थी जेसिका को उसके घर के पास, जहां पर वो बहुत ज्यादा इमोशनल थी कि उसकी वजह से कहीं ना कहीं जेसिका की जिंदगी खराब हो चुकी है और वो Vampire बन चुकी है। बट हम देखते हैं यहाँ पर जेसिका अपनी बहन को देखते ही अपने ऊपर से कंट्रोल खोती है और सीधा गेट पे नॉक करती है। और ये देख के सुकी डर चुकी थी कि सबको सच का पता नहीं चलना चाहिए और भागते हुए उसे रोकने की कोशिश करती है, बट वो लेट हो चुकी थी। यहाँ पर जेसिका की मॉम उन्हें अंदर बुलाने लगती हैं और घबरा चुकी थी कि इतने दिनों से वो कहाँ गायब है। और इस मोमेंट पे उसके डैड के पास भी फोन मिला लिया था और उसको अंदर बुला लेते घर पे, जहां पर जेसिका जाना चाहती थी और सुकी नहीं। बट हम देखते हैं सुकी बार बार कह रही है जेसिका से रोना मत, क्योंकि उसके आंसू खून के होंगे और जिससे उसके पेरेंट्स को पता चल जाएगा। और उस मोमेंट पे उसके डैड आके उसको बहुत ज्यादा डांटते हैं और उसको मारने की कोशिश करते हैं। और हम देखते हैं जेसिका इन सब से फ्रस्ट्रेट हो चुकी थी और अपने डैड को पनिश करना चाहती है बहुत ज्यादा बड़े बुली होने के लिए। और हम देखते हैं उसी की बेल्ट से उसे मारने का ट्राई कर रही थी, जिस मोमेंट पे सुकी उसको मना करने का ट्राई करती है बट वो सुकी को फेंक के मारती है और यहाँ पर जेसिका अपने ऊपर से कंट्रोल खो चुकी थी गुस्से में आकर और इस मोमेंट पे सब लोग डर चुके हैं बट तभी बिल वहां पर पहुंच चुका है। हम देखते हैं बिल अंदर नहीं आ सकता है जब तक उसे इन्वाइट नहीं किया जाएगा और तभी वो ग्लैमर करने लगता है उसकी छोटी बहन को जो जेसिका के घर में थी और उसको ग्लैमर करके अपने आप को घर के अंदर लाता है, यहाँ पर डांटने लगता है सुकी को और भगा देता है कि ये सारी तुम्हारी गलती है जो भी आगे होगा। और यहाँ पर सुकी को लगने लगता है कि शायद सबूत छुपाने के लिए बिल इन सबको जान से मार देगा, बट यहाँ पर वो भेज देता है बाहर सुकी को और यहाँ पर उसके डैड से अब खुद निपटने वाला था। और अब देखते हैं क्या होता है अगले एपिसोड में, क्या वो जेसिका के पेरेंट्स को मार देगा और यहाँ पर लफेट बच पाएगा कि नहीं, और ये मैरियन सैम के पीछे ही क्यों पड़ी है, देखते हैं अगले एपिसोड में। तब तक के लिए वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और देखते रहो शो टाइम अमेजिंग सीरीज के लिए। तब तक के लिए take care, bye bye, sayonara and tata.